तो फ्रेंड्स, आ गया ना मुँह में पानी इस मिर्ची की डिश को देखकर। तो ये है राजस्थान के फेमस मिर्ची के टिपोरे की रेसिपी, जो कि बहुत ही tasty लगती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Desi Tadka With Amita में। तो कभी-कभी हम सब्जियों से बोर हो जाते हैं और सब्ज़ी खाने का मन नहीं करता, कुछ स्पेशल खाने का मन करता है। तो आज हम बनाने वाले हैं मिर्ची के टिपोरों की रेसिपी। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ले ली है ये 250 ग्राम करीब मिर्च हैं, थोड़ी मोटी मिर्च है। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है और फिर कॉटन के कपड़े पे सुखा लिया था। तो इसके बाद हम, और मैंने इसको काट लिया है, ये देखिए छोटे-छोटे पीसेस में। और ये ingredients हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये एक चम्मच राई है, सरसों के दाने, एक चम्मच जीरा, उसके बाद ये दो चम्मच कुटी हुई सौंफ है, थोड़ी दरदरी, और एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है, ये कलर के लिए यूज़ करा करा है मैंने यहाँ पे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, एक बड़ा चम्मच ये बेसन है और एक चम्मच ये amchur powder है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कढ़ाई गैस पर रख दी है और इसमें डाले हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और उसे हम गरम कर लेंगे। और उसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच राई और एक चम्मच जीरा। इसको हम क्रैकल कर लेंगे। तो ये देखिए, इसको हम क्रैकल कर लेते हैं और जब ये दोनों मसाले क्रैकल हो जाएँगे तब मैं इसमें ऐड करूँगी बेसन। और बेसन को हमें दो से तीन मिनट मीडियम लो फ्लेम पर भूनना है, क्योंकि अगर हम इसको थोड़ा सा भी हाई या मीडियम फ्लेम पर भी भूनेंगे तो ये जलने लगता है। तो इसे लो फ्लेम पर हमें भूनना है, जिससे इसका एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर मिर्ची में आएगा। और दो से तीन मिनट के बाद मैं इसमें डाल दूँगी सौंफ कुटी हुई। थोड़े दरदरा पीस लेंगे सौंफ को तो वो मिर्ची में बहुत अच्छी लगती है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और अब इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दी है कटी हुई मिर्च और इनमें हम बेसन को और मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद मैं मसाले ऐड करूँगी। तो ये धनिया है, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च। इसे तीखापन नहीं आता है। अगर आप चाहें आपकी मिर्च कम तीखी हो और आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो आप मिर्ची पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम इन्हें ढक कर दो मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। तो देखिए, दो मिनट हो चुके हैं और अब हम एक बार इसको चेक कर लेते हैं। तो हमारी जो मिर्च है वो सॉफ्ट हो गई है। ये देखिए, सॉफ्ट हो गई है और बहुत ही अच्छा कलर और टेक्सचर इसमें आया है। लेकिन अभी हम इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और कुक करेंगे, जिससे कि थोड़ा सा ये और कुक हो जाएगी। लेकिन अब इसमें हमें थोड़ा सा क्रंचीनेस भी रखना है, एकदम से हमें इसे सॉफ्ट नहीं करना है। थोड़ा सा इसमें क्रंच हो, ऐसी मिर्च हमें रखनी है। तो हम इसे एक मिनट के लिए और कुक कर लेते हैं। तो देखिए, एक मिनट हो गया है और जो अब हमारी मिर्च है वो सॉफ्ट हो गई है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, स्पैचुला से प्रेस करने से वो कट रही है, इसका मतलब सॉफ्ट हो गई है, बट थोड़ा सा क्रंचीनेस भी उसमें है। तो हमें इसी टाइप की मिर्च चाहिए। अब मैं इसमें amchur powder डाल देती हूँ और उसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद उसे हम अगेन वन मिनट के लिए ढककर कुक कर लेंगे, जिससे कि सारे मसालों का फ्लेवर उसमें अच्छे से आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, टोटल में मैंने इसे सिक्स टू सेवन मिनट तक कुक किया है। तो ये देखिए, अब अगेन हमने इसको ढककर जब कुक किया था एक मिनट के लिए, तो अब ये हमारे मिर्ची के टिपोरे बिल्कुल रेडी हैं। बहुत ही प्यारा इसका कलर और टेक्सचर आया है, ये देखिए, और बहुत ही प्यारी इसमें से खुशबू भी आ रही है। तो ये रेडी है हमारे मिर्ची के टिपोरों की रेसिपी, जो कि आप रोटी या पराठा किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके लिखिए, और पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें।